तो जगता बाबू तो कसम खाए हुए कि राजद को मिट्टी में मिला के ही यहाँ से जाएंगे, कसम खा के वहाँ गए हुए हैं। आम आवाम में किस प्रकार नफरत फैले, ये सब काम जगता बाबू वो पूरे मन से कर रहे हैं। पीएफआई को समर्थन देता है, मुझे मालूम नहीं कि स्पष्ट रूप से कितना बड़ा क्या-क्या बयान उन्होंने दिया। लाजमी है कि उन पर संदेह लोगों का होगा कि इस प्रकार के आतंकवादी संगठन से कहीं उनका जुड़ाव तो नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ शिवम। राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने आरएसएस की तुलना पीएफआई से कर दी, जिसके बाद जो बिहार की सियासत है वो भी काफ़ी ज़्यादा तेज हो गई है। ऐसे में इस वक्त हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री जीवेश मिश्रा हैं, हम उनसे बात करेंगे। आरएसएस की तुलना अब जगदानंद सिंह पीएफआई से कर रहे हैं।
मुझे तो ऐसा लगता है कि तेज प्रताप जी जो चिंतित थे इनको लेकर के, वो पहले से कह रहे थे कि सठिया गए हैं, इनका दिमाग सरक गया है। तेज प्रताप जी पहले कहते थे, तो हम लोगों को लगता था कि इतने पुराने पॉलिटिशियन हैं, जीवन खपाए हैं राजनीति में, तेज प्रताप जी ऐसी बातें क्यों करते हैं। लेकिन मुझे लगा कि तेज प्रताप जी को ज़्यादा नज़दीक से उनको देखने का अवसर मिला है और तेज प्रताप जी अभी जो इनका बयान आया है जिस प्रकार का जगता बाबू को का, उससे लग रहा है कि तेज प्रताप जी का आकलन ज़्यादा सही है। सही में कुछ वो, अ, ट्रैक से उतर गए हैं। और मैं उनसे अनुरोध करूंगा, पुराने लोग रहे हैं, लंबा राजनीतिक अनुभव रहा है, तो हम उनसे अनुभव करेंगे कि उनको राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को अगर जानना है तो उनको चाहिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यक्रम में हिस्सा लेना, जाकर देखना कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ क्या करता है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मतलब है राष्ट्रवाद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मतलब है समर्पण, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मतलब है सेवा भाव। तो इस प्रकार से संघ को जब आप उसके पास जाइएगा तो समझिएगा। जैसे जगता बाबू के पास तेज प्रताप जी आए तो जगता बाबू को समझ लिए, अब तेजस्वी जी नहीं समझ रहे हैं तो जगता बाबू तो कसम खाए हुए कि राजद को मिट्टी में मिला के ही यहाँ से हमको कहीं जाना है, इस परलोक जाना हो चाहे इस लोक में रहना हो, लेकिन मिट्टी में मिला के ही राजद को जाएंगे, ये कसम खा के वहाँ गए हुए हैं और वो अपने काम को कर रहे हैं। अगर वो ज़रा सतर्क रहे होते तो बहुत कुछ हो सकता था पिछले चुनाव में, लेकिन चूंकि राजद को रोकने के लिए ही वहाँ गए हैं, इस प्रकार की बयानबाजी राजद के प्रति आम आवाम में किस प्रकार नफरत फैले, ये सब काम जगता बाबू वो पूरे मन से कर रहे हैं। तो जो प्रतिपक्ष के जो विरोधी हैं राजद के, उनको करना चाहिए ये काम राजद में बैठकर स्वयं जगता बाबू कर रहे हैं। और इसी बात की चिंता तेज प्रताप को बहुत पहले हुई थी कि साहब ऐसा करके ये राजद को कहीं गर्त में तो नहीं ले जाएंगे, और उस दिशा में ले जा रहे हैं। इस बयान के बाद शिवम जी, आप अगर देखिए जाकर आम आवाम में उनके प्रति और राजद के प्रति क्या नफरत उत्पन्न हुआ है, इसका आकलन जब आप ग्राउंड रिपोर्टिंग करेंगे तो आपको पता चलेगा।
क्या लगता है कि सर लगातार कई बीजेपी के नेता हैं अब यह मांग करने लगे हैं कि जगदानंद सिंह पे कार्रवाई होनी चाहिए, उनकी गिरफ्तारी भी होनी चाहिए?
अब अगर कोई पीएफआई को समर्थन देता है, मुझे मालूम नहीं कि स्पष्ट रूप से कितना बड़ा क्या-क्या बयान उन्होंने दिया है, लेकिन परसों भी
नहीं नहीं, उन्होंने यह भी यह भी कहा कि पीएफआई को आतंकवाद से नहीं जोड़ना चाहिए।
मैं वही बात कर रहा हूं कि जिन लोगों ने राष्ट्र विरोधी संस्था को क्लीन चिट देने का काम अपने स्तर से कर रहे हैं, उनको धैर्य रखना चाहिए। जब देश की सबसे अग्रगणी संस्था इसकी जांच कर रही है, दूध का दूध पानी का पानी करेगी, और राष्ट्र विरोध में कोई भी संस्था या एजेंसी काम कर रही है, आप इस देश के सबसे अंतिम व्यक्ति से भी पूछ लीजिए उसका क्या मंशा है। और जगता बाबू इस प्रकार की अगर सोच रखते हैं तो ये तो लाजमी है कि उन पर संदेह लोगों का होगा कि इस प्रकार के आतंकवादी संगठन से कहीं उनका जुड़ाव तो नहीं है। क्यों उसको सुरक्षित करना चाहते हैं, क्यों उसको संरक्षित करना चाहते हैं? अगर ऐसा प्रश्न कहीं उठता है तो लाजमी है।
एक आखिरी सवाल रहेगा कि एनडीए की सहयोगी दल ही है, आप लोग के साथ सरकार में है जीतन राम मांझी की पार्टी। लगातार जीतन राम मांझी बिहार का दौरा करते हैं और यह कहते हैं कि थोड़ी थोड़ी शराब पीने से कोई दिक्कत नहीं है।
जीतन राम जी क्या कहते हैं? जीतन राम जी हम लोगों के अभिभावक भी हैं, गठबंधन के साथी भी हैं। अब उन्होंने मजाकिया लहजे में कुछ कहा हो तो मुझे नहीं मालूम है। इस प्रकार की बातें जब बिहार में पूर्ण शराबबंदी है और बिहार के अंदर सभी दल के लोगों ने मिल कर के पूर्ण शराबबंदी की थी, इसमें ऐसा नहीं कि केवल बीजेपी और जदयू के लोग थे, इसमें राजद के लोग भी थे। पूरा सदन इसके पक्ष में था कि बिहार में संपूर्ण शराबबंदी लागू हो। तो जब बिहार में पूर्ण शराबबंदी है तो मुझे लगता है कि मजाकिया लहजे में भी इसको नहीं कहना चाहिए। वो मैच्योर्ड पॉलिटिशियन हैं, लेकिन उनके इस बयान का हो सकता है कि आम आवाम में या नए लोगों में किस प्रकार का असर पड़े, ये भी समझना चाहिए। वो गार्जियन है, अभिभावक है, हम समझते हैं कि मजाकिया लहजे में इस प्रकार की कोई बात कही हो तो ये मीडिया का विषय नहीं होना चाहिए।
तो चलिए, ये थे हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री जीवेश मिश्रा, जिन्होंने साफ साफ कह दिया है कि जगदानंद सिंह पर तो कार्रवाई होनी चाहिए। अब देखना होगा कि जिस तरह से जगदानंद सिंह ने आरएसएस की तुलना पीएफआई से की है, तो ऐसे में क्या जगदानंद सिंह माफ़ी मांगते हैं या नहीं। बहरहाल अब बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।